Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम ट्वेंटी October का INDIAN EXPRESS डिस्कस करेंगे। तो डे बिफोर यस्टरडे मैंने एक लैंडमार्क जजमेंट्स के ऊपर वीडियो बनाई थी, लेकिन आप लोगों ने उस वीडियो को देखा ही नहीं। तो जैसे कि आप बोल रहे थे कि मैं इकॉनमी की सीरीज़ स्टार्ट करूँ, तो अगर मैं इकॉनमी की वीडियोस बनाऊँगी तो आप वो लोग, आप लोग वो भी नहीं देखोगे, तो मेरी तो एक्चुअली मेरा तो हार्ड वर्क वेस्ट चला जाएगा ना। तो अगर आपको वीडियो देखनी है मैं तभी बनाऊँगी, अदरवाइज़ मैं वीडियो नहीं बनाऊँगी। तो आज हम ट्वेंटी October का INDIAN EXPRESS डिस्कस करते हैं। ये फर्स्ट न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में एक आर्टिकल भी पढ़ेंगे कि इंडिया अब वन बिलियन डोजेस दे चुका है कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन की, तो ये अपने में एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है। तो more than nine months after the launch of one of the world's biggest COVID nineteen vaccination drives and after some early hiccups marked by vaccine shortages, long queues. तो स्टार्टिंग में कुछ लोगों में वैक्सीन हेजिटेंसी भी थी, उनको लग रहा था कि वैक्सीन लगवाने से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं या फिर र्यूमर्स बहुत ज़्यादा फैले हुए थे। उसके बाद वैक्सीन शॉर्टेज की भी देखी गई कि वैक्सीन की शॉर्टेज हो रही है, फिर लोगों को बहुत ज़्यादा लाइन्स में लगना पड़ा। तो इन सारे ऑब्स्टेकल्स के बाद हम लोगों ने वन बिलियन डोजेस दे चुके हैं वैक्सीन की। आगे हमें और भी लोगों को वैक्सीन देना है, क्योंकि ऐसा देखा जाए कि जिसको दो जैब्स मिल चुके हैं तो वो सिर्फ thirty percent of the population है। तो अभी हमारी सेवेंटी परसेंट ऐसी पॉपुलेशन भी है जिनको दोनों डोजेज नहीं मिले हैं, तो आगे भी हमें अपने एफर्ट्स ऐसे ही रखने हैं। Protest okay even on matters before court, but roads can't be blocked. तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने पहले एक जजमेंट ये दिया था कि कोई भी मैटर अगर सबजुडाइज है, कोर्ट उस मैटर को देख रहा है। फॉर एग्जांपल फार्म प्रोटेस्ट का जो मैटर था, जो फार्म के तीन लॉस थे वो सुप्रीम कोर्ट के सामने थे, तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली ये बोला जब मैटर सबजुडाइज है तो प्रोटेस्ट करने की क्या ज़रूरत है। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट उस जजमेंट से थोड़ा डाइवर्ट होते हुए अब सुप्रीम कोर्ट ने एक नया जजमेंट दिया कि प्रोटेस्ट आप कर सकते हो, भले ही वो मैटर कोर्ट के सामने क्यों ना हो, लेकिन रोड्स को आप परमानेंटली यहाँ पर इनडेफिनेटली ब्लॉक नहीं कर सकते हो। तो the Supreme Court on Thursday observe that it was not against people's right to protest. तो यहाँ पर जो लोगों का राइट है प्रोटेस्ट करने का, वो प्रोटेस्ट तब भी कर सकते हैं अगर कोई मैटर सबजुडाइज है, कोई मैटर सुप्रीम कोर्ट के पास है। बट मेड इट क्लियर, लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये बात क्लियर की है जो प्रोटेस्टर्स हैं वो पब्लिक रोड्स को इनडेफिनेटली ब्लॉक नहीं कर सकते, क्योंकि इसकी वजह से जो दूसरे लोगों के राइट्स होते हैं वो वॉयलेट होते हैं। तो ultimately some solution has to be found, we are not against the right to protest even when legal challenge is pending. तो यहाँ पर जो लोगों को दिक्कत हो रही तो उन लोगों के फंडामेंटल राइट्स भी तो वॉयलेट हो रहे हैं, तो बस इन दोनों में एक तालमेल होना चाहिए जो कि नहीं हो रहा है। हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पर हमारे यहाँ फर्टिलाइज़र्स की कमी हो गई, तो जिसकी वजह से अब गवर्नमेंट प्रायोरिटाइज़ कर रही है कि कैसे यहाँ पर फर्टिलाइज़र पहुँचाया जाए फार्मर्स तक, क्योंकि ये सोइंग का पीरियड है तो यहाँ पर फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर डैप, इसके अलावा म्यूरेट ऑफ पोटाश दोनों की कमी पड़ गई थी, तो डाई अमोनियम फॉस्फेट इसके अलावा म्यूरेट ऑफ पोटाश की कमी पड़ गई थी। इंटरनेशनल प्राइसेस में सर्ज देखा गया था, जिसके बाद गवर्नमेंट ने यहाँ पर सब्सिडी भी बढ़ा दी थी, लेकिन थोड़ी लेट से सब्सिडी बढ़ाई थी, जिसकी वजह से इम्पोर्ट्स नहीं हो पाए थे। लेकिन अब यहाँ पर इम्पोर्ट्स हो रहे हैं, यहाँ पर जो सरकार है वो हर संभव प्रयास कर रही है कि ये जो कंसाइनमेंट है ये फार्मर्स तक पहुँच सके। अब हम आगे चलते हैं।
यहाँ पर पोलैंड के एम्बेसडर और दिल्ली के सीएम की मीटिंग हुई है। तो दिल्ली के सीएम और पोलैंड के एम्बेसडर ने डिसाइड किया कि ये लोग कोलैबोरेट करेंगे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और टूरिज्म पे। तो इस न्यूज़ में बताने का मेरा बस यही पर्पस था कि कहीं आपको ट्विन सिटीज़ एग्रीमेंट के बारे में आता है कि ट्विन सिटीज़ एग्रीमेंट किसके बीच में हुआ है, तो ये दिल्ली और पॉलिश सिटी के बीच में होने वाला। तो statement issued by the government said the two also discuss the prospective twin cities agreement between Delhi and a Polish city. आगे चलते हैं। अब यहाँ पर एक मैटर ये है कि इंक्रोचमेंट तो होता है, लेकिन कभी-कभी इंक्रोचमेंट वो रिलीजियस स्ट्रक्चर के जैसे वहाँ पर कोई रिलीजियस स्ट्रक्चर बना दिया, टेंपल बना दिया, तो उस इलीगल इंक्रोचमेंट को हटाने में बहुत मुश्किल हो जाती है। जैसे कि एक केस यहाँ पर है, Delhi High Court Thursday pulled up the Delhi government for receding from its previous stand on demolition of an illegally constructed temple. तो यहाँ पर डिफेंस कॉलोनी में एक टेम्पल था जो कि इलीगली कंस्ट्रक्ट किया गया था। तो दिल्ली हाई कोर्ट, पहले दिल्ली गवर्नमेंट ने बोला कि वो इसको हटा रहे हैं, डिमोलिश कर रहे हैं, लेकिन बाद में यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि पहले हम इसको रिलीजियस कमेटी को रेफर करेंगे, उसके बाद हम इसका डिमोलिशन करेंगे। तो यहाँ पर दिल्ली हाई, हाई कोर्ट ने फिर यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट से पूछा है कि अगर आप हर चीज़ ऐसी ही रिलीजियस कमेटी के पास रेफर करने लगे तो, तो पूरा दिल्ली इलीगली इंक्रोच्ड हो जाएगा। तो I want to see what is the scope, whether this just a few bricks put by somebody. तो यहाँ पर कोई बस कुछ ईंटें लगा देगा, कोई आइडल प्लेस कर दिया तो वो तो टेम्पल बन गया। फिर आप हर मैटर को यहाँ पर रिलीजियस कमेटी के पास भेजोगे। तो यहाँ पर मेनली ये issue, the court said it was not satisfied with the Delhi government stand because the encroachment in the area has come overnight and there are just few bricks and two three idols. तो ऐसे कोई हाई कोर्ट के सामने दो तीन ब्रिक्स लगाकर आइडल प्लेस कर देगा तो क्या वो भी रिलीजियस स्ट्रक्चर के अंदर आ जाएगा? तो ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पर बेसिकली दिल्ली हाई कोर्ट का ये कहना है कि यहाँ पर इंक्रोचमेंट है तो किसी भी चीज़ का इंक्रोचमेंट आप यहाँ पर हटवाओ। अगर कोई बहुत बड़ा स्ट्रक्चर होता, कोई बहुत बड़ा पिलग्रिमेज होता, तो यहाँ पर अलग मैटर के आप रिलीजियस कमेटी को रेफर करते, लेकिन इस केस में रिलीजियस कमेटी को रेफर करने का कोई मतलब नहीं है। अब यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट का स्टैंड ये है कि अगर वो इसका डिमोलिशन कराएंगे तो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन आ सकती है, इसकी वजह से उन्होंने यहाँ पर रिलीजियस कमेटी को रेफर किया है। हम आगे चलते हैं, यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। अब आपको ये पता होगा कि एफ सी आर ए में अमेंडमेंट्स किए गए थे, तो एफ सी आर ए में अमेंडमेंट्स करने की वजह से जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन है वो लेना थोड़ा मुश्किल हो गया था। मुश्किल तो नहीं हुआ था, बस थोड़े ज़्यादा रेगुलेटरी प्रोसीजर के थ्रू जाना पड़ रहा था। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल की गई थी कि एफ सी आर ए को अमेंड करके जो रूल्स है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट बना दिए गए हैं। तो there is no fundamental right to receive unbridled foreign contribution without any regulation. तो यहाँ पर सेंटर का जवाब ये है सुप्रीम कोर्ट को कि ऐसा कोई फंडामेंटल राइट नहीं है कि आप फॉरेन कंट्रीब्यूशन को अनब्रिडल्ड रिसीव कर सकते हो बिना किसी रेगुलेशन के। तो रेगुलेशन तो होनी चाहिए और यहाँ पर सिर्फ सेंटर ने रेगुलेशन ही लगाई है, ऐसा नहीं मना कर दिया कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन नहीं ली जा सकती, ली जा सकती है, लेकिन आपको एक रेगुलेटरी आर्किटेक्चर से जाना पड़ेगा। और गवर्नमेंट ने ये बोला है कि गवर्नमेंट रोल ऑफ एनजीओ को समझती है कि एनजीओ का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है नेशन के डेवलपमेंट में, और जो जेन्युइन एनजीओज हैं वो जो भी रेगुलेटरी कंप्लाइंस है उससे यहाँ पर मीट करने की कोशिश करें और उसके बाद वो फॉरेन कंट्रीब्यूशन ले सकती हैं। हम आगे चलते हैं, यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है।
ये इंपॉर्टेंट, ये न्यूज़ भी इंपॉर्टेंट नहीं, पर हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने Thursday restore charges under the Karnataka control of organised crimes act. तो ये के सी ओ सी ए एक्ट था जिसमें यहाँ पर जो पुलिस थी तो पुलिस ने कुछ चार्जेस यहाँ पर के सी ओ सी ए के अगेंस्ट लगा दिए थे, जो गौरी लंकेश की किलिंग में जो यहाँ पर अक्यूज था उसके ऊपर। लेकिन हाई कोर्ट ने उन चार्जेस को क्वॉश कर दिया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो हाई कोर्ट ने चार्जेस क्वॉश किए थे उस जजमेंट को यहाँ पर अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया है। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है, the court said that it is not necessary that a person has to be booked under the act. अगर किसी पर्सन को किसी एक्ट के अंदर बुक करना है तो ज़रूरी नहीं है कि उसका डायरेक्ट रोल हो, अगर उसका सिर्फ नेक्सस का रोल है तब भी उस पर्सन को उस एक्ट के अंदर चार्ज किया जा सकता है। तो the court said it is not necessary that a person to be booked under the act has a direct role in the commission of the crime and it is enough that he has nexus with the accused. तो सिर्फ इतना ही काफ़ी है कि उसका नेक्सस है अक्यूज के साथ, who is a member of an organised crime syndicate और such nexus is related to the offence in the nature of organised crime. तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है जो कि उस एक्ट के अंदर आता है, लेकिन जो नेक्सस, जिन लोगों का नेक्सस है उन लोगों के साथ, तो वो भी इस एक्ट के अंदर यहाँ पर उनके अगेंस्ट भी यहाँ पर जो केसेस हैं वो लग सकते हैं। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर इंडिया और यूके की बहुत सारी मिलिट्री एक्सरसाइजेज होती हैं, तो एक एक्सरसाइज पैसेज एक्सरसाइज भी हुई थी जो कि इंडियन नेवी के साथ हुई थी जुलाई में। अब यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होना चाहिए एक्सरसाइज का, जो कि होना चाहिए डिजिटल इंटरऑपरेटेबिलिटी का। ये इसीलिए इंपॉर्टेंट है ताकि जो यहाँ पर नेवीज़ हैं, सबमरीन्स, इनके बीच में जो भी यहाँ पर कम्युनिकेशन हो रहा है वो आसानी से कम्युनिकेशन हो सके। तो digital interoperability will be the pivotal aspect of the upcoming joint military exercise between India and the United Kingdom. For example यहाँ पर जैसे बोला गया, जैसे इंडियन जेट को UK ship to an Indian submarine as quickly as possible so that commanders can make decisions. तो यहाँ पर जितनी फास्ट कम्युनिकेशन होगा उतनी ही फास्ट यहाँ पर डिसीजन लिया जा सकता है। तो जहाँ पर आपके पास शिप्स हो, एयरक्राफ्ट हो, सबमरीन हो, फोर्सेज हो, तो यहाँ पर सबके बीच में कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन होना बहुत ज़रूरी बात होता है। तो इस कम्युनिकेशन को स्ट्रेंथन करने की कोशिश की जाएगी। हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पर सेंटर ने वीर गाथा प्रोजेक्ट को रोल आउट किया है। तो वीर गाथा प्रोजेक्ट में एक्चुअली जो गैलेंट्री अवार्ड विनर्स हैं उन बच्चों को उनके बारे में पता हो तो इसके लिए किया गया है। जो बच्चे हैं उनको बताया जाएगा कि आपको प्रोजेक्ट्स बनाने हैं गैलेंट्री अवार्ड्स विनर्स के बारे में in the form of poems, paintings, essays और मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशंस। तो जो प्रोजेक्ट वीर गाथा है उसमें बच्चों को अवेयर कराया जाएगा about the gallantry awards winners, उनकी लाइफ के बारे में अवेयर कराया जाएगा। तो अंडर द प्रोजेक्ट फिर इसके बाद जो 25 कुछ ऐसे प्रोजेक्ट यहाँ पर सेलेक्ट किए जाएंगे जिनको रिपब्लिक डे पर अवार्ड दिया जाएगा। तो इससे बच्चों को पता होगा, बच्चों में एक पेट्रियाटिज्म की भावना आएगी। तो in order to disseminate the details of bravery acts and the life stories of these brave hearts among the students, it has been proposed by the ministry of defence. तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ये बात बोली है कि यहाँ पर बच्चों को अवेयर करा, कराया जाए गैलेंट्री अवार्ड विनर्स जो भी हैं उनके बारे में। आगे चलते हैं। ये पेज बेसिकली वैक्सीनेशन के ऊपर है, वैक्सीन माइलस्टोन।
अब यहाँ पर made in India, made by India, तो ये वैक्सीनेशन के ऊपर है कि इंडिया ने 100 करोड़ डोजेस दे दिए हैं कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के ऑन October ट्वेंटी फर्स्ट, और सिर्फ 9 महीने के अंदर हमने इस माइलस्टोन को अचीव कर लिया है। For any effort to sustain and attain speed and scale the trust of all stakeholders is crucial. तो किसी भी एफर्ट को यहाँ पर सस्टेन करने के लिए ज़रूरी होता है कि सारे स्टेक होल्डर्स का उसमें ट्रस्ट हो। तो एक जो रीज़न है जिसकी वजह से हमने सक्सेस पाई, हमने 1 बिलियन डोजेस दिए हैं वैक्सीन के, वो ये है कि यहाँ पर जो सारे स्टेक होल्डर्स हैं उनके बीच में ट्रस्ट था। कुछ कोशिश थी स्टार्टिंग में, मिसट्रस्ट था लोगों के बीच में, वैक्सीन हेजिटेंसी थी, लेकिन धीरे धीरे हमने उस, उससे भी हम ऊपर आ गए। However when it came to something as crucial as the COVID nineteen vaccine, अब इंडिया में देखा गया जो लोग हैं वो फॉरेन ब्रांड्स के पीछे ज़्यादा भागते हैं, उनको फॉरेन ब्रांड्स के ऊपर ज़्यादा ट्रस्ट होता है। लेकिन जब कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन की बात आई तो लोगों ने यहाँ पर मेड इन इंडिया वैक्सीन पर भी ट्रस्ट किया। तो यहाँ पर हम एक पैराडाइम शिफ्ट देख रहे हैं। जो वैक्सीन ड्राइव है वो एक एग्जाम्पल है जो इंडिया है वो अचीव कर सकता है अगर सारे सिटीजन्स यहाँ पर पार्टिसिपेट करें। तो the vaccine drive is an example of what India can achieve if the citizens and the government come together with the common goal in the spirit of जन भागीदारी। फिर इंडिया में सप्लाई चेन इशू थे, वो सब हमने उन सप्लाई चेन इशूज़, इन सारे ऑब्स्टेकल्स के अगेंस्ट यहाँ पर हमने जीत हासिल की और लगभग हमने 1 बिलियन डोजेस लोगों को दे दिए। तो when everyone takes ownership nothing is impossible. हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स ने हिल्स को ट्रैवर्स किया, रिवर्स को क्रॉस किया, इतनी मुश्किलों से यहाँ पर कभी-कभी ट्राइबल एरियाज़ में भी वैक्सीनेशन करने जाना पड़ता है, तो उसकी वजह से हमारे जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं उन्होंने पूरा सपोर्ट किया। इसके अलावा जो हमारे यूथ, रिलीजियस लीडर्स, तो सबको इसका क्रेडिट जाता है कि जो वैक्सीन हेजिटेंसी है कैसे लोगों को परसुएट किया गया इस वैक्सीन हेजिटेंसी के अगेंस्ट। और डेवलप्ड नेशंस में हमारे कंट्री से ज़्यादा वैक्सीन हेजिटेंसी देखी गई और हमारे कंट्रीज़ में यहाँ तक कि religious leaders, health care workers सब आए, उन्होंने सारे मिथ्स को बस्ट किया ताकि लोग यहाँ पर वैक्सीन लगवाएँ। यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है डिफरेंट इंटरेस्ट ग्रुप के द्वारा कि उनको प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया जाए वैक्सीनेशन में, लेकिन इंडिया ने किसी को भी यहाँ पर प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट नहीं दिया और कोई भी वीआईपी कल्चर नहीं देखा गया वैक्सीनेशन ड्राइव में, तो बहुत अच्छी बात है। अभी तक देखा जाए तो सिर्फ कुछ ही कंट्रीज़ हैं जिन्होंने अपनी वैक्सीन बनाई है और लगभग 180 से ज़्यादा कंट्रीज़ हैं जो कि दूसरे कंट्रीज़ की वैक्सीन पर डिपेंडेंट है। तो इंडिया एक ऐसा कंट्री जिसने अपनी खुद की वैक्सीन बनाई है और इंडिया अगर खुद की वैक्सीन नहीं बनाता तो बहुत मुश्किल हो जाता इतने सारे लोगों को वैक्सीनेट करना। तो it is here that credit should be given to Indian scientist. तो यहाँ पर क्रेडिट देने की ज़रूरत है इंडियन साइंटिस्ट और एंटरप्रेन्योर्स को जिन्होंने वैक्सीनेशन इंडिया में बनाए और इतनी ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग की इतनी लार्ज स्केल पे। तो बेसिकली यहाँ पर गवर्नमेंट को भी एक thank you बनता है क्योंकि गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक्सेलरेटर और एक इनेबलर ऑफ प्रोग्रेस का काम किया है। तो government partnered with the vaccine makers, तो यहाँ पर जो गवर्नमेंट है उन्होंने वैक्सीन मेकर्स के साथ डे वन से ही पार्टनर किया और उनको हर तरीके का सपोर्ट दिया। तो in a country of the scale of India, तो इंडिया जैसे एक कंट्री जिसमें 130 करोड़ रहते हैं, वहाँ पर सिर्फ प्रोड्यूस करना इंपॉर्टेंट नहीं होता, आपको लास्ट माइल डिलीवरी भी करनी होती। लास्ट माइल डिलीवरी, लॉजिस्टिक्स का कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है। तो ऐसे कंट्री में सौ, एक बिलियन डोजेस देना, सौ करोड़ डोजेस देना बहुत बड़ी बात होती है। फॉर एग्जांपल अगर प्लांट है कोई पुणे में तो जो वायल होती है स्टेट्स में जाती है, फिर स्टेट से डिस्ट्रिक्ट हब में जाती है, फिर वैक्सीनेशन सेंटर में जाती है, इन सब में ये भी इंश्योर करना होता है जो वैक्सीन है वो यहाँ पर कोल्ड चेन में एकदम सेंट्रली मॉनिटर्ड हो, कोल्ड चेन इक्विपमेंट के थ्रू जाए ताकि जो वैक्सीन है वो यहाँ पर डैमेज ना हो जाए। तो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर भी रखना पड़ता है तो बहुत मुश्किल होता है, लेकिन उसके बाद भी हमने इस माइल को अचीव किया है। तो all these efforts were complemented by a robust tech platform in CoWIN. इसके अलावा एक कोविन प्लेटफॉर्म भी बनाया गया, तो it enabled the vaccine drive was equitable. इसके अलावा हमने कोशिश की जो हमारी वैक्सीन ड्राइव हो वो इक्विटेबल हो, कोई भी रूरल अर्बन डिवाइड ना देखने को मिले, ट्रैकेबल हो और ट्रांसपेरेंट हो। इसके अलावा जो क्यू आर कोड हमने टेक्नोलॉजी का भी यूज़ किया कि अगर कोई पर्सन एक जगह से किसी सेंटर से वैक्सीन लेता है तो वो अपना दूसरा डोज किसी और सेंटर से भी ले सकता है। For example it also ensure that a poor worker को take the first dose in his vaccine and the in his village and the second dose of the same vaccine in the city where he works after the required time interval. तो हमने कैसे टेक्नोलॉजी का यूज़ किया, क्यू आर कोड का यूज़ किया। तो अगर टीम इंडिया मिलकर काम करेगी, 130 करोड़ लोग मिलकर काम करेंगे तो हम कोई भी माइलस्टोन अचीव कर सकते हैं। और इससे ये भी दिखाया जाता है कि डेमोक्रेसी जो है वो डिलीवर कर सकती है। ज-, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर ने यूएन की स्पीच में भी बोला था कि डेमोक्रेसी ने डिलीवर किया है और आगे भी डेमोक्रेसी डिलीवर कर सकती है। तो ऐसे ही अगर हम सारी पब्लिक सर्विस डिलीवरी को ऐसे ही लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें तो एक्चुअली एक बेंचमार्क सेट करेगा और ये मॉडल बन जाएगा सिर्फ इंडिया के लिए नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड के लिए। अब हम नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ चलते हैं। तो ये आर्टिकल भी इसी बात पे हंड्रेड करोड़ एंड काउंटिंग, तो ये भी वैक्सीन के ऊपर ही है। अब अब वेटिंग गेम, तो यहाँ पर मॉस्को फॉर्मेट की मीटिंग हुई। तो मॉस्को फॉर्मेट की मीटिंग से क्या क्या बातें सामने आती है वो हम देखते हैं। तो the third meeting of the Moscow format attended by representatives of ten countries including Russia, China, Pakistan. जो यूएस है वो इस मीटिंग में नहीं आया। तो US staying away reaffirm the position of regional and international actors. तो यहाँ पर तालिबान रूल अफगानिस्तान के ऊपर जो एक्टर्स हैं उनकी क्या पोजीशन है ये हम देखते हैं। तो सबका यही कहना है जो गवर्नमेंट होनी चाहिए तालिबान में वो इंक्लूसिव होनी चाहिए, जो भी टेररिस्ट ग्रुप्स हैं अफगानिस्तान में उनके अगेंस्ट यहाँ पर एक्ट करे और साथ ही कोई भी टेररिस्ट अटैक ना होने दें। Pakistan representative highlighted his country's well recognised role. इसके अलावा पाकिस्तान ने अपना रोल बताया कि अफगानिस्तान में उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, अफगान पीस प्रोसेस में उनका रोल था। साथ ही स्टेट स्पॉन्सर्ड चाइनीज़ मीडिया ने ब्लेम किया यूएस को कि यूएस यहाँ पर एबसेंट रहा इस मीटिंग में, और अफर्म किया कि चाइना और रशिया का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है अफगान की क्राइसिस में, कि अफगानिस्तान को इस क्राइसिस से कैसे बाहर निकालना है। तो यहाँ पर चाइना और रशिया का बहुत प्रोमिनेंट रोल होने वाला है। साथ ही यहाँ पर यूएस को ब्लेम किया गया और यहाँ पर पाकिस्तान ने अपनी इंपॉर्टेंस दिखाई है कि यहाँ पर अफगानिस्तान में उसकी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, अफगान पीस प्रोसेस में भी उसने बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाया। इंडिया को इन्वाइट किया गया, इंटरेक्शन भी हुआ तालिबान के साथ। The take away from the conference is that, अब टेक अवे क्या है इस कॉन्फ्रेंस से, ये है कि अफगानिस्तान में सिचुएशन अभी भी इवॉल्व हो रही है। ना ही रशिया ने अभी तक यहाँ पर रिकॉग्नाइज किया है तालिबान को, ना ही चाइना ने रिकॉग्नाइज किया, और ये लोग अभी रिकॉग्नाइज करने के उसमें भी नहीं है, मूड में भी नहीं है कि अभी आने वाले समय में रिकॉग्नाइज करने वाले हैं। ना ही रशिया और चाइना जो है, जो यूएस ने एग्जिट करके एक वॉइड वहाँ पे क्रिएट, क्रिएट किया है, यूएस और चाइना उस वॉइड को फिल भी नहीं करना चाह रहे अभी के लिए। तो अगर तालिबान वर्जन की तरफ से जाएं तो यहाँ पर तालिबान ने ये बोला है कि इंडिया ने उनको ये बोला है कि इंडिया उनको ह्यूमैनिटेरियन एड देगा। तो the Indian delegation express willingness to provide humanitarian aid to the people of Afghanistan. लेकिन दिल्ली ने अभी तक को-, कुछ ऐसा स्टेटमेंट नहीं जारी किया कि यहाँ पर तालिबान के साथ उनकी क्या बातचीत हुई है। तो जो इंडिया जो है वो अफगान पीपल में काफ़ी गुडविल एंजॉय करता है, क्योंकि हमने वहाँ पर बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, पीपल टू पीपल कनेक्शन बनाए हैं, अफगान के लोगों को बहुत ज़्यादा ह्यूमैनिटेरियन एड दी है। तो अफगान पीपल के साथ तो हमारे अच्छे रिलेशन है, भले ही वहाँ पर जो अभी जो स्ट-, रूलिंग पावर है भले ही उसके साथ हमारे कनेक्शंस नहीं, लेकिन अफगान के लोगों के साथ हमारे बहुत अच्छे कनेक्शन है। The question दो, अब क्वेश्चन ये है कि हम ह्यूमैनिटेरियन और इकोनॉमिक असिस्टेंस की जो बात करें तो क्या बिना रिकॉग्नाइज किए आसान होगा ह्यूमैनिटेरियन और यहाँ पर इकोनॉमिक असिस्टेंस देना? और दूसरी बात ये, अगर हम ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देंगे भी तो कि क्या गारंटी है कि वो लोगों तक पहुँचेगा? तो the second and perhaps is most important ensuring that the resources India provides are used for the benefit of the common people of Afghanistan. हो सकता है कि ये जो तालिबान रूल है ये उस जो भी हमने इनको ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस दी है उसको डाइवर्ट कर दे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ। तो in fact Moscow has drawn clear red lines. तो यहाँ पर मॉस्को ने क्लियर कर दिया है तालिबान को कि यहाँ पर स्टेबल गवर्नेंस होनी चाहिए और इसके अलावा जो अफगानिस्तान के लोग हैं उनको उनका राइट मिलना चाहिए, क्योंकि रशिया को पता है कि अगर अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी आए तो यहाँ पर रशिया में भी इंस्टेबिलिटी आएगी, क्योंकि मिलिटेंसी बढ़ेगी। इसके अलावा जो तालिबान है वो बेसिकली ओपियम का सारा ड्रग ट्रेड करता है, तो यहाँ पर नारकोटिक्स का ग्रेटर फ्लो होगा और रिफ्यूजीज भी बहुत ज़्यादा आएंगे। तो यहाँ पर रशिया को ये पता है कि अगर अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी आएगी तो रशिया को भी उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। New Delhi seems to be staying away with its policies of offering the people of Afghanistan help. तो यहाँ पर न्यू दिल्ली ने बेसिकली क्लियर कर दिया कि हम अफगानिस्तान को ह्यूमैनिटेरियन एड देंगे, लेकिन अब ये देखने की बात है कि डिप्लोमेटिक और स्ट्रैटेजिक फ्रंट पे हम क्या करने वाले हैं, क्योंकि अभी तक हमने उस पर कुछ नहीं डिसाइड किया कि हम डिप्लोमेटिक और स्ट्रैटेजिक फ्रंट में तालिबान के साथ कैसे डील करने वाले हैं। ये जो नेक्स्ट आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं, बस यही है कि कांग्रेस ने यूपी में ये बोला है कि जो 40% वो टिकट्स देंगे तो वो महिलाओं को देंगे। अब यहाँ पर बात की गई है अब्दुल रज़ाक गुरना, तो इनको नोबेल प्राइज़ मिला है लिटरेचर में 2021 का। अब इनकी कुछ नॉवेल्स के नाम है तो देख लेते तो पैराडाइज, इसके अलावा यहाँ पर memory of departure, admiring silence, by the sea और आफ्टर लाइफ। तो इन्होंने बेसिकली माइग्रेशन के ऊपर लिखा था, कॉलोनियलिज्म के इफेक्ट्स और माइग्रेशन से क्या फ़र्क पड़ता है। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर स्टडी ने ये फाइंड किया है e cigarettes do not help smokers quit cigarettes. तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, पर हम देख लेते हैं। तो अब ई सिगरेट्स क्या होते हैं, तो these are battery operated devices that heat a liquid made of nicotine. तो यहाँ पर जो निकोटिन का लिक्विड होता है ये बैटरी ऑपरेटेड डिवाइस के थ्रू हीट होता है और उसके बाद ये केमिकल्स यूज़ करता है to make an aerosol that users inhale into their lungs. But how far do these prevent smokers? तो यहाँ पर स्टडी से पता चला है कि ऐसा नहीं है कि अगर जो लोग हैं वो अगर ई सिगरेट्स के ऊपर स्विच कर जाएंगे तो उनकी स्मोकिंग की टेंडेंसी कम हो जाएगी, तो ऐसा नहीं पता चला। तो it has found that cigarette use even on a daily basis did not help smokers successfully stay off cigarettes. अब हम वर्ड पेज डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर जो न्यूज़ है अब यहाँ पर एफडीए ने अप्रूवल दे दिया कि जो वैक्सीन है उनको मिक्स किया जा सकता है। तो many experts suggest and some studies have shown that mixing and matching vaccines may provide greater protection. तो अगर यहाँ पर वैक्सीन्स को मैच कर दिया जाए, फॉर एग्जांपल कोवैक्सीन को कोविशील्ड के साथ यहाँ पर मिला दिया जाए, तो उसकी वजह से ज़्यादा प्रोटेक्शन हो सकती है than multiple shots of the same vaccine. तो अगर एक ही वैक्सीन के अलग अलग शॉट्स लो, फॉर एग्जाम्पल कोविशील्ड के आप दोनों शॉट्स ले रहे हो एज कंपेयर टू एक कोविशील्ड का और एक कोवैक्सीन का ले रहे हो, तो अगर दो अलग अलग शॉट्स लोगे तो यहाँ पर प्रोटेक्शन के ज़्यादा चांसेस है। तो Russia Sputnik five vaccine already uses non identical doses for its first and second shots. तो रशिया की जो स्पुतनिक फाइव वैक्सीन है वो भी दो अलग अलग डोजेस दे रही है। इसके अलावा एफडीए ने भी अलाउ कर दिया है जो बूस्टर शॉट है वो आप किसी भी वैक्सीन का लगवा सकते हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि आपने पहले कौन सी वैक्सीन लगवा रखी है। आगे चलते हैं। अब फेसबुक ने ये बोला है कि जो फ्रेंच पब्लिशर्स उनको वो न्यूज़ कंटेंट के लिए देंगे, पैसे देंगे। वो इन्होंने ऐसा इसीलिए बोला है क्योंकि ऐसे ऑस्ट्रेलिया में भी मैटर उठा था कि ये जो फेसबुक है इनके ऊपर कोई भी, जैसे इनके प्लेटफॉर्म पे कोई भी न्यूज़ लिंक शेयर कर दिया जाता है तो वो न्यूज़ लिंक जिस न्यूज़ से आ रहा है, जिस न्यूज़ प्लेटफॉर्म से आ रहा है, तो ये उनके साथ रेवेन्यू शेयर नहीं करते थे, लेकिन अब इन्हें करना पड़ेगा। तो Facebook said Thursday that it has struck a deal with a group of French publishers to pay for links to the news stories that are shared by people on the social network. तो फॉर एग्जाम्पल किसी भी चैनल की यहाँ पर न्यूज़ है और उसका लिंक अगर शेयर होता है फेसबुक को, तो फेसबुक को अब उस चैनल के साथ यहाँ पर रेवेन्यू शेयर करना पड़ेगा। तो the licensing deal is the result of a wider push by authorities in Europe and elsewhere to force Facebook and other social media companies to compensate publishers for content. तो यहाँ पर जो भी पब्लिशर्स हैं उनको यहाँ पर कॉम्पनसेट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर जो पाकिस्तान है वो एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में ही रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो पाकिस्तान है उसके ऊपर दोनों तरीके के एलिगेशंस लगे हैं कि पाकिस्तान मनी लॉन्ड्रिंग भी करता है, साथ ही यहाँ पर टेररिज्म फाइनेंसिंग भी करता है। ग्रे लिस्ट का बेसिकली ऑफिशियल नाम देखो तो इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग लिस्ट है, जो कि ग्रे लिस्ट का ही दूसरा नाम है, इंक्रीज मॉनिटरिंग लिस्ट। इसके अलावा यहाँ पर तीन कंट्रीज को और ग्रे लिस्ट में डाला गया है, जो कि है टर्की, इसके अलावा जॉर्डन और तीसरा कंट्री है माली। तो Pakistan will continue to be on the grey list of the F A T F as it needs to further demonstrate. तो यहाँ पर इसे और दिखाने की ज़रूरत है पाकिस्तान को कि जो भी यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट हैं, जैसे कि हाफिज सईद, मसूद अजहर, इनके लिए इसने क्या किया है, इन टेररिज्म, इन टेररिस्ट के अगेंस्ट इन्होंने क्या किया है, तो उनको ये सारे स्टेप्स दिखाने पड़ेंगे, वरना ये एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में ही रहने वाले हैं। अब यहाँ पर जो ट्रंप है ये अपनी एक नया ओन मीडिया वेंचर खोल रहे हैं। तो यहाँ पर ट्रंप को बेसिकली ब्लॉक कर दिया ट्विटर ने, फेसबुक ने, जब कैपिटल राइट्स हुए थे तो उसके बाद से ये ब्लॉक्ड है। तो अब इन्होंने अपना एक नया मीडिया वेंचर खोलने वाले हैं जिसका नाम ये रखेंगे ट्रुथ सोशल। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे हम चलते हैं। इकॉनमी पेज पे कोई भी बात इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ओ ई सी डी में एक ग्लोबल टैक्स रूल्स की बात की जा रही थी, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पंद्रह परसेंट टैक्स लिया जाएगा, इसके अलावा जो डिजिटल टैक्सेस हैं वो लगाए जाएंगे। तो यहाँ पर इसके अलावा जो कंट्रीज़ उन्होंने पहले से अपने डिजिटल टैक्सेस लगा रखे थे, फॉर एग्जांपल जो इंडिया वो इक्वलाइजेशन लेवी लगाता था। तो जब यहाँ पर एक बार ग्लोबल टैक्स रूल्स एक बार सारे कंट्रीज़ डिसाइड कर लेंगे कि क्या ग्लोबल टैक्स रूल्स होने वाले हैं, तो जो कंट्रीज़ हैं वो अपने जो पर्टिकुलर डिजिटल टैक्स है वो उनको हटाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर Austria, Britain, France, Italy, Spain and the United States, तो इन सारे कंट्रीज़ ने एक एग्रीमेंट पर ये पहुँचे हैं कि जो नेशनल डिजिटल सर्विस टैक्सेस हैं वो ये हटा देंगे और बेसिकली ग्लोबल टैक्स रूल्स के ऊपर ही ये सारे कंट्रीज अब निर्भर रहेंगे। तो the European nations agree to withdraw their national digital service taxes. तो यहाँ पर यूरोपियन नेशंस ने एग्री किया है कि वो अपने नेशनल डिजिटल सर्विस टैक्सेस जो हैं वो हटा देंगे, क्योंकि एक डील हुई है। बेसिकली यहाँ पर 140 कंट्रीज ने कंसेंसस पर रीच किया है कि एक इंटरनेशनल कॉर्पोरेट टैक्सेशन का सिस्टम होना चाहिए। फॉर एग्जांपल जो कंट्रीज है, कुछ कंट्रीज बहुत कम टैक्सेशन रखते हैं कॉर्पोरेट टैक्स, तो यहाँ पर बात की गई मिनिमम जो कॉर्पोरेट टैक्स है वो 15% तो होना ही चाहिए। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर कनमिंग डिक्लेरेशन की बात की गई है। तो यहाँ सबसे पहले जो चाइना है, चाइना में प्लेस है कनमिंग, तो वहाँ पर एक कनमिंग डिक्लेरेशन हुआ है। Xi made the statement in a keynote speech at the Leaders Summit on the 15th meeting of the Conference of the Parties to the Convention on Biological Diversity. तो यहाँ पर CBD की 15th COP थी, 15th Conference of Parties थी, जहाँ पर कनमिंग डिक्लेरेशन हुआ है। और जो COP 15 था उसका थीम था ecological civilization, building a shared future for all life on earth. अब यहाँ पर चाइना ने एक इनिशिएटिव भी बोला है कि यहाँ पर कनमिंग बायोडाइवर्सिटी फंड बनाया जाएगा, जिसमें बायोडाइवर्सिटी प्रोटेक्शन के लिए जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको 1.5 बिलियन युआन का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट दिया जाएगा। अक्टूबर 13 को कनमिंग डिक्लेरेशन अडॉप्ट किया गया था। अब कनमिंग डिक्लेरेशन में ये बात बोली गई है कि कोशिश की जाएगी कि जो भी बायोडाइवर्सिटी लॉस हुआ है तो 2030 तक हम उसको रिवर्स कर सकें। तो to reverse the current loss of biodiversity and ensure that biodiversity is on the path on the recovery by 2030। तो 1993 में यूनाइटेड नेशन का convention on biological diversity force में आया था और यहाँ पर उसकी ही सी ओ पी 15 थी जहाँ पर कनमिंग डिक्लेरेशन हुआ है, जिसमें कोशिश की जाएगी कि जो भी बायोडाइवर्सिटी लॉस हुआ उनको 2030 तक कोशिश करें कि रिकवर करें। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो सीड बैंक्स के बारे में है। तो बेसिकली सबको चाइना के बारे में, चाइना वॉच के नाम पे एडवर्टाइजिंग सप्लीमेंट है। लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट आई थी 2020 में, जो कि रिलीज करता है world wide fund for nature, और इसने ये वार्न किया था कि लगभग 8 मिलियन प्लांट में, 8 मिलियन प्लांट और एनिमल स्पीशीज़ में से जो 1 मिलियन है वो रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन पे है कि वो एक्सटिंक्ट हो सकते हैं। तो कभी अगर वो एक्सटिंक्ट हो गए तो उनको हम वापस से रीन्यू कैसे कर सकते हैं, रिवाइव कैसे कर सकते हैं, उसके लिए यहाँ पर एक सीड बैंक बनाया गया है। तो यहाँ पर ये बेसिकली प्लांट सीड्स और जेनेटिक मटेरियल जो भी है उसको यहाँ पर प्रिजर्व करने की कोशिश करेगा चाइना। तो habitat loss, exploitation and climate change, ये मेनली तीन कॉजेज हैं जिसकी वजह से ये जो 1 मिलियन स्पीशीज़ है वो एक्सटिंक्शन के रिस्क पर, रिस्क पर हैं। तो the rapid loss of biodiversity and germ plasm resources is the main reason for the establishment of seed banks, क्योंकि बायोडाइवर्सिटी के लॉस बहुत तेज़ी से हो रहा है, जर्म प्लाज्म रिसोर्सेज का यहाँ पर लॉस बहुत तेज़ी से हो रहा है, तो बाद में अगर कभी एक्सटिंक्शन हो जाए तो इसको रिवाइव कर सकें उसके लिए यहाँ पर सीड बैंक बनाया गया है बाय द चाइना। आगे हम चलते हैं, इस पेज पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है।
अब यहाँ पर एक पर्सनैलिटी की बात की गई है, द्वारकानाथ कोटनिस। तो ये द्वारकानाथ कोटनिस कौन थे? तो ये बेसिकली चाइना गए थे एक फिजिशियन के रूप में और यहाँ पर इन्होंने चाइनीज सोल्जर्स की हेल्प की थी। जब चाइना जो है वो जापानीज इन्वेडर्स के अगेंस्ट लड़ रहा था, तो जो भी चाइनीज़ के सोल्जर सोल्जर्स यहाँ पर इंजर्ड हुए थे उनको द्वारकानाथ कोटनिस ने ही उनको बेसिकली मेडिकली हेल्प किया था। अब इनको किसके द्वारा भेजा गया था? तो बेसिकली ब्रिटिशर्स के द्वारा भेजा गया था। तो Kotnis was one of the five Indian physicians in the team sent to China to provide medical assistance in 1938। तो जो कम्युनिस्ट जनरल जू डी, उन्होंने ब्रिटिश कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन से बोला था कि आप यहाँ पर फिजिशियंस को भेजो, क्योंकि यहाँ पर जो बहुत सारे चाइनीज सोल्जर्स जो हैं वो यहाँ पर इंजर्ड हो गए हैं जापानीज एग्रेसर के अगेंस्ट इन्वेड, जो जापानीज इन्वेड कर रहा था उसके अगेंस्ट रेजिस्टेंस में। तो यहाँ पर इन सीनो इंडिया रिलेशनशिप में आप एक ये पॉइंट भी लिख सकते हैं कि हमारी कैसे कल्चरल टाइज हैं, इसके अलावा हमने कैसे हेल्प कर रखी है उनकी, तो ये सारे पॉइंट्स भी आप कहीं इंक्लूड कर सकते हो। तो India and China are among the oldest civilization, deeper cooperation between the two countries will bring prosperity and peace to the world at stage. I hope आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आया हो। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.